आदाब मैं हूँ अनबर खान आप देख रहे हैं एन भारत समाचार अलीगर्विदित है कि बेलगावी जिले में चिकोली तालूप में नंदी परवत पर स्थित जैन तीरत पर विराजमान जैन आचार्य पूज श्वी 108 काम कुमार जी मुनिराज की दिनाग 5 जुलाई 2023 निर जुलाई दिन गुरुबार को एक अहिंसक शांतिपूर्ण रेली माननिय जगवीर किशोर जैन पूर्व मल्सी के नित्रित्व में एवं श्रीमती मुक्ता राजा शेहर विधायक श्रीमान अनिल पाराशर कोल विधायक की उपस्थिती में रामलीला ग्राउंड से दुबे जिस गंबीर विश्य की चर्चा करने जा रहे हैं वो गंबीर विश्य जिस तरीके से करनाटक में जैन आचारे पुर्ण श्री एकस्वार कामकुमार नंदी जी की मुनिराज जी की निर्मा मत्या जिसके बिरोज में अइंसक शांतिपूर्ण रेली 20 जुलाई को निकाली ग करें हैं शकल जैन समाध समन्वे समिती के स्वयुजक्त श्री राजीब जैन जी से हम इस विश्य पर चर्चा करेंगे दुखत और नुशन सत्या का मामला है हमारे जैन आचारे एकसो आठ कामकुमार नंदी जी महराज जो की करनाटक राज्य के बेल गाम जिले के चिकोडी तालका में हिरोकुडी गाओं पर नंदी परवत पर अपनी साधना में लीन थे और उनका पांच जुलाई को आपरहण करके वहशी दरिंदों के द्वारा निर्मम हत्या कर दी गई और हत्या के बार उन वहश्यों के द्वारा उन धर्म गुरु के मृत्शरीर के नौट उपड़े किये गए और उनको बीविन जगह बोरवेल में अननी जगह डाल दिया गया जब जैन समाज के संग्यान में यह मामला आया तो उनके एक जैना चारे जो साथी थे उनके गुरु के उन्हों ने अंशन किया अन्यजल का त्याग किया और सरकार को आगा किया उसके बाद दो आर्योपियों को पकड़ा गया और उन्हों ने इस हथ्या को कबूल किया लेकिन उसके बाद करनाटक सरकार के द्वारा कोई सार्थक कदम नहीं उठाया गया इस घटनक की जाच नहीं की गई उससे परदाफाश नहीं किया गया और वह परदे के पीछे क्या है यह जैन समाज को नहीं पता कि क्यों उनके जैनाचारगी इस तरह से देनों प्याकी हो सच्छा कारण रहे इस को का अकरणाड़ सवधार में इसको इस क्या को का गंदी संगे अकराद की शिरे में नहीं माना और समाज को कि आत्मक्सित है आई इसके मन में एक